हरे कृष्णा। Richa Astro Vision में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम फिर से एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं और वो है कि यदि हमारे birth chart में shani ग्रह वीक हो या अफ्लिक्टेड हो, यानी कि कमज़ोर हो या पीड़ित अवस्था में हो, तो वो किस तरह से व्यक्ति के जीवन को प्रभावित कर सकता है और इस नेगेटिव प्रभाव को कम करने के लिए हम किस तरह की कार्मिक Remedies को अपना सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम इसी विषय पर चर्चा करने वाले हैं, तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, shani ग्रह हमारे जीवन में रिप्रेजेंट करता है हार्ड वर्क को, डिसिप्लिन को, स्ट्रगल को, हमारे जीवन में आने वाले अप्स एंड डाउन्स को, मुश्किलों को और डिलेज को। तो shani ग्रह जो है वो हमारे जीवन में कर्म को भी रिप्रेजेंट करता है। हमारे इस जन्म में कर्म क्या होगा ये भी shani ग्रह ही तय करता है और हमारे प्रोफेशन का नेचुरल सिग्निफिकेटर भी shani ग्रह को ही माना जाता है। तो यदि shani ग्रह हमारे birth chart में कमज़ोर स्थिति में है या पीड़ित स्थिति में है तो ये हमारे जीवन को बहुत गहरे से प्रभावित कर सकता है। तो इसके लक्षणों के बारे में यदि हम बात करें तो सर्वप्रथम यदि shani ग्रह हमारे birth chart में कमज़ोर है या पीड़ित अवस्था में है तो व्यक्ति के जीवन में जो है डिसिप्लिन की कमी हो सकती है। व्यक्ति के जीवन में डेली रूटीन में बहुत ज़्यादा आलस्य हो सकता है, बहुत ज़्यादा लेजीनेस होने की संभावना बनती है और व्यक्ति की जो है पूरी डेली रूटीन जो है वो अनऑर्गेनाइज्ड हो सकती है। व्यक्ति भले ही घर पर रहे या ऑफिस में हो, उसकी जो पूरी रूटीन है वो अनऑर्गेनाइज्ड होने की संभावना ये स्थिति बनाती है। और व्यक्ति यदि कुछ काम करता भी है तो वो अंडर कंपल्शन ही करता है और वो एक सामान्य से काम को भी दूसरों के कंपैरेटिवली ज़्यादा लंबे समय में जो है वो पूरा कर पाता है। तो इसी तरह से ये स्थिति व्यक्ति के जीवन में जो है हेल्थ इश्यूज़ भी क्रिएट कर सकती है लाइफ के लेटर स्टेजेस में, जैसे कि जॉइंट पेन या फिर पैरों में या टांगों में दर्द की समस्या, इस तरह की प्रॉब्लम्स। और इस तरह की shani की स्थिति व्यक्ति के birth chart में यदि हो तो व्यक्ति जो है उसके जीवन में एडिक्शंस भी हो सकती हैं, भले ही वो किसी भी तरह की एडिक्शंस हों। तो यदि shani ग्रह birth chart में कमज़ोर स्थिति में प्लेस्ड है तो ऐसे व्यक्ति जो हैं वो ना तो जल्दी सो पाते हैं और ना ही वो जल्दी उठ पाते हैं सुबह।
तो अब हम शनि ग्रह की कुछ एक स्पेसिफिक प्लेसमेंट्स के बारे में बात करने वाले हैं जो शनि ग्रह को वीक या अफ्लिक्टेड बनाती हैं। तो सर्वप्रथम देखिए, यदि शनि ग्रह किसी व्यक्ति के birth chart में फर्स्ट हाउस में प्लेस्ड हो तो जो कि शनि ग्रह के लिए मरण कारण स्थान माना जाता है, तो ये भी व्यक्ति के जीवन में जो है नकारात्मक प्रभाव उत्पन्न करती है। तो यहाँ पर यदि शनि ग्रह किसी व्यक्ति के birth chart के फर्स्ट हाउस में ही प्लेस्ड हो तो ये व्यक्ति को ओवर थिंकिंग दे सकती है ये स्थिति, और इसके साथ ही व्यक्ति जो है ओवर एनालिटिकल भी हो सकता है, और इसके साथ ही व्यक्ति जो है वो सेल्फ इम्पोज्ड रिस्ट्रिक्शंस में ही जीता है। तो इसके बाद मैं कुछ एक राशियों की बात करना चाहूँगी जो कि जहाँ पर कि शनि ग्रह के लिए जो है परफॉर्म करना मुश्किल हो जाता है, शनि ग्रह जो है वो वहाँ पर अनकंफर्टेबल हो सकता है। तो वो राशियाँ हैं कैंसर, लियो, एरीज और स्कॉर्पियो। और एरीज यानी कि मेष राशि में तो शनि ग्रह जो है वो कुछ एक सर्टन डिग्रीज तक जो है उसे नीच का माना जाता है। तो यहाँ पर यदि शनि ग्रह का नीच भंग नहीं हुआ है तो उसे कमज़ोर ही माना जाएगा। तो इसके बाद मैं बात करना चाहूँगी कि यदि शनि ग्रह जो है वो डिग्री वाइज कमज़ोर हो, डिग्री वाइज उसका बलाबल यदि कम हो, तो भी शनि ग्रह जो है वो बेहतर रिजल्ट देने की स्थिति में नहीं हो पाएगा। तो इसके साथ ही मैं ये भी कहना चाहूँगी कि देखिए, यदि किसी व्यक्ति के birth chart में शनि ग्रह पीड़ित अवस्था में हो, वो सूर्य या राहु या केतु के साथ प्लेस्ड हो और उसके ऊपर पाप ग्रहों की, दूसरे पाप ग्रहों की दृष्टि भी हो, तो इस स्थिति में भी शनि के पॉजिटिव प्रभाव में कमी हो सकती है। तो जब भी हम शनि ग्रह की प्लेसमेंट को चेक करें तो हमें D1 और D9 दोनों में ही चेक करना होगा, और यदि दोनों ही स्थानों पर शनि ग्रह जो है वो कमज़ोर स्थिति में है तो तभी उसे जो है कमज़ोर माना जाना चाहिए। तो इसके साथ ही मैं ये भी कहना चाहूँगी कि देखिए, यदि किसी व्यक्ति के birth chart में शनि ग्रह जो है वो D1 में, लगन चार्ट में जो है शनि ग्रह वो कमज़ोर स्थिति में है, लेकिन D9 में जो है वो बेहतर स्थिति में है, तो इस स्थिति में लेटर स्टेज में specially after the age of 36 जो है वो शनि ग्रह जो है पहले से बेहतर स्थिति में हो सकता है, वो बेहतर परिणाम देने की स्थिति में हो सकता है। तो अब हम जानेंगे कि शनि ग्रह यदि birth chart में वीक या अफ्लिक्टेड स्थिति में होने की वजह से किसी व्यक्ति को जीवन में नकारात्मक प्रभाव दिखाई दे रहे हैं तो कुछ एक कार्मिक Remedies को करके उसके नेगेटिव प्रभाव को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। तो देखिए, भले ही कोई व्यक्ति महादेव के सरलतम मंत्र ओम नमः शिवाय का जप करे तो भी शनि ग्रह के नकारात्मक शनि के नेगेटिव प्रभाव को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। लेकिन हमें ये याद रखना होगा कि शनि ग्रह जो है वो हमारे कर्म को रिप्रेजेंट करता है और नेगेटिव कर्मों में सुधार किए बिना कोई भी मंत्र रिजल्ट नहीं देगा, भले ही वो मंत्र कितना भी शक्तिशाली क्यों ना हो। तो शनि ग्रह के नकारात्मक प्रभाव को, नेगेटिव प्रभाव को कम करने के लिए हमें शनि ग्रह को, शनिदेव को समझना होगा। शनिदेव क्या हैं? वो हैं एक सन्यासी जिन्हें दीन दुनिया से कुछ भी लेना देना नहीं है। उन्हें तो बस निस्वार्थ भाव से अपना कर्म करना है, निस्वार्थ भाव से सेवा करना है। तो यदि कोई व्यक्ति शनि के नकारात्मक प्रभाव को कम करना चाहता है अपने जीवन में, तो उसे फिजिकली चैलेंज, ब्लाइंड या बेसहारा लोगों की मदद ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि शनि ग्रह जो है इन सबको रिप्रेजेंट करता है। तो भले ही कोई व्यक्ति जो है, भले ही इन लोगों की कपड़ों से मदद करे, दवाइयों से या जिस भी तरह से चाहे उस तरह से उनकी मदद कर सकता है। और इसके साथ ही व्यक्ति को जो है अपने सबॉर्डिनेट्स या जो लोग उसके अंडर काम करते हैं उन लोगों से भी अच्छे संबंध रखने चाहिए। अपने अंडर काम करने वाले लोगों को पेमेंट समय पर मिले, इस बात का भी व्यक्ति को ध्यान रखना चाहिए। तो देखिए, यदि किसी व्यक्ति के कर्म नकारात्मक हैं, यदि तो उस स्थिति में वो भले ही कितने भी मंत्र कर ले, उसका जो है डिज़ायर्ड रिजल्ट व्यक्ति को जीवन में नहीं मिलता। यदि कोई व्यक्ति जो है वो अपने अंडर काम करने वाले व्यक्तियों के साथ गलत व्यवहार करता है, उन्हें समय पर पेमेंट्स नहीं देता, तो वो भले ही कितने भी मंत्र कर ले, शनि ग्रह जो है उनको अच्छे रिजल्ट नहीं देने वाला। तो इस तरह से शनि ग्रह से अच्छे परिणाम प्राप्त करने के लिए व्यक्ति को जो है अपने कर्मों का भी ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये था मेरा छोटा सा विश्लेषण। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें। हरे कृष्णा।